हालो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत था आपका फिर से आपके और हमारे चैनल में जिसका नाम है वाच बिफोर यू बाई आज चो मैं अन्बॉक्सिंग लेकर आए हूँ वो है एक इन-ear headphone जो कि मैंने Amazon से मंगाया है सबसे पहले मैं आपको डिटेल्स शो करती हूँ कि यह मुझे कौन से रेट में और कैसे पड़ा तो देखिए यह हैं डिटेल्स यह देखिए मैंने यह जो खरीदा है वनमोर पिस्टन फिट प्रीमियम इन-ear headphone headphone with mic, silver color का, silver and black color का कुछ मैंने लिया है या इसके जो amount है वो 999 रुपीज है और as usual मैंने Amazon से मंगाया है जो कि मुझे प्राइम में मिला है one day delivery which is very nice तो 999 रेट था और कोई discount नहीं मिला मुझे मुझे बहुत जरूरत थी चाहिए थे मेरे पुराने वाले earphone खराब हो गये हैं इसके लिए मैंने यह Amazon से order किया one day delivery में तो सबसे पहले इसके unboxing करते हूं आपको दिखाती हूं मैं कि हमें packet में क्या म तो सबसे पहले हमें यह white color का box दिखने के मुलता है जो की है one more piston fit premium की तरफ से white color का है और यह front में यह color silver color के मैंने मगाए हैं और यह color show कर रहा है one more का यहां पे लिखा हुआ है और यह piston fit यहां पे लिखा है silver color में और यह Chinese company है तो यह सब कुछ चाइना चाइनीज में ही लिखा हुआ है जो कि मुझे कुछ भी समाज नहीं आ रहा और यहां पे देखें तो model number दिया है 1009 और length दी है 1.25 meter weight है 14 gram और type है in ear और 3.5 mm jack है wire जो है वो copper color में है okay wire material enameled inline remote control included okay frequency दी है यहां पे 20 to 20,000 okay sensitivity rated power ओके ओके शेंजन चाइना ओके यहां manufacture यहां पे हुआ है okay और यह क्या लिखा है यहां पे भी address बगारा कुछ लिखा हुआ है और यहां पे बार कोड़ दी है बस यह इसको खोलते हैं और आपको दिखाते हैं product में हमें क्या मिलता है तो यहां से flip करेंगे थोड़ा सा और यहां से खुलता है actually इसको खोलेते हैं यहां से खुल गया है और यह रहा इसका इनर पैक और पैकेट में हमें मिलते हैं सबसे पहले तो यह मिलता है manual user manual Chinese में है जोगी तो फ्रेंड्स यह user manual है इसमें बताया गया कि हमें यह सब कैसे यूज करना है यह देखें पॉस करने के लिए प्ले करने के लिए और कॉल रिसीव करने के लिए और कॉल कट करने के लिए और यह माइक का बताया है कैसे यूज करना है और यह earbuds है यह सब बताया है इसमें वारंटी का भी कुछ लिखा है limited period of warranty है जो कि एक साल की है और वारंटी में कुछ ज्यादा इंक्लूड नहीं होता है जो भी manufacturing defect होगा वो include होगा और एक साल के लिए valid है और अगर वो कुछ करते हैं तो repair करेंगे या फिर इसको replace करके देंगे अगर कुछ defect रहता है उनके manufacturing में कुछ defect रहता है इसके लिए तो यह हैं दो pouches तो यह सबसे पहले pouch है ear buds का यह देखिए small ear tips है और यह large होंगे और यह जो pouch है इसमें देखते है क्या मिलता है तो यह रहा one more piston की तरफ से in ear ear phone तो यहां भी medium size के जो है और अपलाई हैं देखिए आप यह मैंने silver color में मगाय थे silver and black दो color मुझे मिले हैं कुछ इस तरह से इन्होंने इसको pack किया है यहां से हम इसको open और यह देखिए और यह रहा इन-ear headphone सबसे पहले इसके 3.5 mm jacky audio jacky बात करते हैं तो यह gold plated है जो कि बहुत अच्छा लग रहा है और यहां भी silver finishing दी है जो कि मैंने silver color में मगाया था इसके लिए और यह wire की quality ठीक है मेरे ख्याल से यह flat cables होने चाहिए फिर भी मैं use करने के बाद आपको बताऊंगे कि यह flat है या नहीं है anti-tangle है या नहीं है और यह रहा mic माइक में सिर्फ एक ही बटन है और इसी को single click double click से आप सब कुछ handle कर सकते हो इसमें आप volume up and down नहीं कर सकते हो क्योंकि इसमें कोई भी option नहीं है और यह रहे इसके ear tips इसको खोल के आपको दिखाऊंँ तो यह देखिए और सिलवर कलर का इसमें ग्रिल दिया हुआ हाँ यह कैमरे ने फोकस किया सिल्वर कलर का ग्रिल दिया हुआ है यह देखिए काफी टाइनी सा है और फिनिशिंग यह जो है बहुत अच्छी लग रही है और यहां पर कुछ भी ब्रैंडिंग तो नहीं दिया है one more piston की तरफ से plane है यह पूरा देखने में तो यह काफी अच्छा लग रहा है यह देखिए शाइन दे रहा है क्यामरा फोकस ही नहीं कर रहा है मेरा है यह देखिए शाइन किया है इसने यह देखिए यह लेफ्ट साइड है एल लिखा हुआ है और यह स्पीकर ग्रिल तो अभी तक तो यह देखने में काफी अच्छे लग रहे हैं तो मैं इनको यूज करूंगी और और मैं आपको बता कि मुझे यह कौन से खरीदने चाहिए तो फाइनली मैं इस पर आके रुकी थी मैंने जेबील के भी देखे थे लेकिन फिर कुछ प्रॉब्लम लगा मुझे उसमें तो मैंने इनको प्रेफर किया खरीदना तो मैं बताऊंगे आपको यूज करने के बाद एक हफता यूज क और यूज को फाइनली में ने एक वीक तक जान इनको डे रही हो तो सबसे पहले करते हैं इनके एयर टिप्स की यह जो इनोने कुशनिंग दी हुई है यह बहुत ही comfortable है, आप इसको कान के अंदर डालोगे, दोनों ear tips को कान के अंदर डालोगे, आपको बहुत comfortable फील होगा, आप कितनी भी देर तक music सुन सकते हो, इस पर कोई भी problem नहीं होगी, चाहे आप 2, 3, 4, 5 घंटे लगा के रखोगे, आपके ears में बिल्कुल भी pain नहीं होग यह बहुत ही comfortable है, हलांकि यह medium ear tip है, जो इसके साथ ही आये थे, और मैंने ऐसे ही इनको use किया है, लेकिन तब भी मुझे कोई problem नहीं होगे, मैं इनका size भी change नहीं किया है, medium ही use कर रही हूँ, और second बत करूँ तो जब आप इनको कानों में लगाते हो, तो आपको बाहर का noise ज रखता है उस चीज़ से, जो की काफी अच्छा है, और यह in ear है, तो काफी आपको music जो है, काफी loud मिलता है, वो एक अच्छी बात है, जो काफी loudness अदती है music की, इसकी finishing वगारा काफी अच्छी है, जासा कि आप देख सकते हो, metal का है यह सारा, और इसका जो यह wire है, यह tangle free नहीं है, anti-tangle नहीं है, यह थोड़े बहुत उलत जाते हैं, इनको में को ठीक करना पड़ता है, और मैं इसकी mic की बात करूंगी, तो मैं आपको यह जो next audio सुनाओंगी, वो इस mic की, के through सुनाओंगी, तो आप देखिए का mic कैसा है, तो friends, अभी यह जो recording हो रही है, यह one more piston क के earphone से हो रही है, इसी के mic से हो रही है, आपको estimate लग जाएगा कि पहले जो मैं volume आ रहा था आपको और अभी जो volume आ रहा है, उसमें कितना difference है, कौन सा अच्छा लग रहा है, अगर आपको यह one more piston का mic अच्छा लग रहा है, तो आप comment में लिखें, तो मैं अपनी next video में अग इसकी audio की, तो audio बहुत ही अच्छी है, इसकी decent है, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा भी bass नहीं है, बहुत कम भी bass नहीं है, trouble यह सब एक्दम perfect set किये होए है, अगर फिर भी आपको कुछ problem रखती है, तो आप अपने equalizer में जाके sound system को ठीक से अपने according set कर सकते हो, लेकि earphone बहुत ही अच्छे है, आप इनको without any doubt buy कर सकते हो, तो I hope आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो, आज की वीडियो में इतना ही, जय हिंद बंदे मातरम